Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेकर आई हूँ एग कोरमा की recipe, यानी Anda korma की recipe बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से और ये बहुत ही ज़्यादा रिच creamy बनता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो सिंपल और इजी तरीके से मैं बताने वाली हूँ ढाबा स्टाइल एग कोरमा की recipe, जिसे स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनने वाला। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स इस recipe को बनाने के लिए मैंने लिए है फोर एग्स, जिसे हम बॉईल कर लेने वाले हैं। तो एटलीस्ट टेन मिनट्स के लिए या जब तक ये अच्छे से पक ना जाए इसे बॉईल कर लेती हूँ मैं पानी में। और इसमें थोड़ा सा नमक डालने से ये अच्छे से बॉईल होता है और ये फटता भी नहीं है, इसका जो शेल होता है। तो अब ये ठंडा हो चुका है। अब इसका ऊपर का जो शेल है यानी छिलका निकाल लेते हैं। तो जब ये ठंडा हो जाए तभी आपको इसको रिमूव करना चाहिए। ज़्यादा बिल्कुल गर्म में अगर आप रिमूव करते हैं तो एग हमारा जो है ख़राब हो जाता है। तो इस तरह से आप रिमूव करके आप देखोगे बहुत ही अच्छे से आराम से ये निकल चुका है और बिल्कुल क्लियर निकला है। तो अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पर। तो सबसे पहले इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे, वन टीस्पून के बराबर मिर्ची पाउडर और वन टीस्पून के बराबर थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके हम डीप फ्राई करेंगे। तो ऑयल को मैंने पहले से ही बहुत अच्छे खासे गर्म कर लिया है, बिल्कुल हॉट ऑयल में हमें इसे फ्राई करना है, वरना ये पैन में समटाइम स्टिक हो जाता है और एग हमारा ख़राब हो जाता है। तो बिल्कुल हॉट ऑयल में मैं इसे फ्राई कर लूँगी और कुछ ही मिनटों में ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है और मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में। अब हम इसका प्रिपेयर करेंगे मसाला। तो एग फ्राई करने के लिए मैंने दो टेबलस्पून के बराबर ऑयल लिया था पैन में, उसी ऑयल का अब हम यूज़ करेंगे सेम पैन में। और इसमें मैंने डाला है वन टीस्पून के बराबर जीरा और इसे हल्का सा थर्टी सेकेंड्स भुनने के बाद मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा हुआ प्याज, अदरक और लहसुन। तो दो मीडियम साइज़ के मैंने ओनियन लिए हैं बारीक कटा हुआ, वन इंच का टुकड़ा मैंने अदरक लिया है बारीक कटा हुआ, साथ में पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, उसे भी बारीक काट के हमें ऐड करना है। और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी एक बोल के बराबर टोमेटो प्यूरे ऐड करना है। तो दो टमाटर को मैंने पीस लिया था मिक्सी में फाइन पेस्ट में। और इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो वन टेबलस्पून के बराबर धनिया पाउडर लिया है, half tablespoon red chilli powder यानी मिर्ची पाउडर, वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर लिया है और वन टीस्पून के बराबर गरम मसाला ऐड किया है। और इसमें क्रश करके मैं वन टीस्पून के बराबर कसूरी मेथी ऐड करूंगी। तो ये फेनुग्रीक ड्राई लीव्स होता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी में, और स्पेशली पनीर की सब्जी में भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैं मोस्ट ऑफ द कुकिंग में जो कसूरी मेथी का ऐड ज़रूर करती हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक ऐड करना है और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा पानी ऐड करना है। अराउंड वन कप के बराबर पानी ऐड करेंगे और इसमें हम डालेंगे कुछ सब्ज़ी, जैसा कि हम एग कोरमा डाल रहे हैं तो इसमें कुछ वेजिटेबल्स ऐड करूँगी। तो इसमें मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, मोटे टुकड़े में कटा हुआ स्क्वायर पीसेस में, और साथ में कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च और एक मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर लिया है, उसे भी क्यूब्स में काट लिया है। तो इस तरह से मोटे टुकड़े में आपको काट लेना है, सारा ही कुछ मीडियम साइज़ का लिया है मैंने, और इसे मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी फ्राई किए हुए एग ऐड करना है ताकि ये मसाले में अच्छे से जाए और इसे हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पर कुक करेंगे। स्लो टू मीडियम फ्लेम पर आप कुक कर सकते हो ताकि मसाले अच्छे से प्रिपेयर हो जाए। साथ में अंडे में भी इसका टेस्ट आ जाएगा। इस तरह से आप चाहे तो अंडे को कट करके भी डाल सकते हैं, बट अगर इस तरह से डालेंगे तो और ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगता है क्योंकि ये ऑलरेडी हमने फ्राई कर लिया है। तो इसे मैंने मिक्स कर दिया है। अब मैं इसे ढककर रख दूँगी और सेवन मिनट्स के लिए एटलीस्ट इसे पकने देना है मीडियम टू स्लो फ्लेम पर। तो आप देख सकते हो ये मसाले अच्छे से बिल्कुल प्रिपेयर हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी क्रीम। तो आप जितना चाहे ग्रेवी कर सकते हैं, बट मैं इसको थिक बनाऊँगी क्योंकि मुझे चाहिए बिल्कुल लटपटा सा जो एग होता है मसाले के साथ, उसके तरह आपको बनाना होगा तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है जिस तरह से हम ढाबा में खाते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी क्रीम। तो जो मलाई हम अक्सर निकाल के रख देते हैं फ्रिज में और थोड़ा सा थिक मलाई हो जाता है, उसमें थोड़ा सा दूध डाल के हल्का सा इसे मिक्स कर लीजिएगा, इसे भी ऐड कर सकते हैं या आप चाहे तो अमूल फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। तो मैंने हाफ बोल के बराबर मलाई ऐड किया है दूध में मिक्स करके और इसे ओनली थर्टी सेकेंड्स के लिए कुक करेंगे। तो आप देख सकते हो विद इन थर्टी सेकेंड्स इसका कलर कितना ज़्यादा अच्छा हो चुका है और इसमें धनिया पत्ता डालकर सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स इसे डिश आउट कर लेते हैं और आप देख सकते हो एग कोरमा की रेसिपी बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा इजी तरीके से मैंने बताया है। तो इस तरह से अगर आप स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा ये creamy बनता है और खाने में बहुत ज़्यादा लाजवाब। enjoy कीजिए इससे dal rice के साथ खा सकते हो आप, पूरी paratha के साथ भी enjoy कर सकते हैं, nan के साथ भी बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो इस तरह से बनाइए और enjoy कीजिए मेरी रेसिपीज़ को। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata and bye bye. Enjoy my recipes.